नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। अगर आप भी एक छात्र हैं तो दोस्तों यह जानकारी आपके लिए है, क्योंकि सरकार द्वारा छात्रों के लिए एक नई योजना चलाई गई है, जिसके अंतर्गत छात्रों को 7000 रुपये प्रति महीना के हिसाब से दिया जाएगा। दोस्तों, अगर आप भी छात्र हैं तो वीडियो को पूरा वॉच करें, क्योंकि हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस प्रकार से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या-क्या दस्तावेज होने चाहिए आपके पास और सरकार के द्वारा क्या पात्रता है, क्या नियम है, आपको यहाँ से संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि योजना का नाम अम्बेडकर dbt voucher योजना है। दोस्तों, आपकी चाहे कोई सी भी कैटेगरी हो, एससी हो, एसटी हो, ओबीसी हो या फिर कोई सी भी कैटेगरी क्यों ना हो, आपकी सभी कैटेगरियों के लिए यह मान्य है। दोस्तों, आपसे निवेदन करेंगे कि वीडियो को पूरा वॉच करें, अंत तक जरूर देखें। और दोस्तों, आप अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो शुरू करते हैं और आपको यहाँ से संपूर्ण जानकारी दे देते हैं। दोस्तों, सरकार ने आरक्षित वर्गों के कॉलेज स्टूडेंट को बड़ी सौगात दी है। सरकार ने ambedkar dbt voucher yojana को मंजूरी दे दी है। दोस्तों, इस योजना के लिए घोषणा हो चुकी है। अगर आप छात्र हैं तो आसानी से इस योजना के अंतर्गत लाभ प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि योजना के तहत आरक्षित वर्गों के कॉलेज स्टूडेंट को आवासीय सुविधा के लिए वाउचर उपलब्ध कराई जाएगी। फिर आगे यहाँ पे जानकारी दी गई है, चाहे आप गांव में रहते हो या फिर दोस्तों किसी शहर में रहकर पढ़ाई करते हैं, अपने घर से दूर रहकर पढ़ाई करते हैं, तभी आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे बताया गया है कि इसके तहत आरक्षित वर्गों के उन स्टूडेंट्स को लाभ मिलेगा जो घर से दूर रहकर शहरी क्षेत्र में रहकर पढ़ाई कर रहे हैं। उनको आवासीय सुविधा के लिए ये वाउचर उपलब्ध कराए जाएंगे। यानी कि दोस्तों, जो आपको लाभ दिया जाएगा वह एक वाउचर के तौर पर लाभ दिया जाएगा। सबसे पहले इस योजना के अंतर्गत आपका एक वाउचर बनेगा, जिससे दोस्तों आपको लाभ प्रोवाइड कराया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है, आप किस तरह से आवेदन कर सकते हैं और आपको क्या-क्या दस्तावेज चाहिए होंगे। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं करा दोस्तों, वीडियो को लाइक करें। दोस्तों, यहाँ पे कैटेगरी दी गई है कि किस किस कैटेगरी के लिए यह मान्य है। तो दोस्तों, यहाँ पे एसएससी, एसटी, ओबीसी, एमबीसी और दोस्तों ईडब्ल्यूएस वर्ग के विद्यार्थी लाभ ले सकते हैं। अब दोस्तों बात आती है यहाँ पे कि यह लाभ कब तक दिया जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे बताया गया है कि साल में 10 महीने तक यह वाउचर मान्य रहेगा। यानी कि जो आपका वाउचर बनाया जाएगा उसकी मान्यता 10 महीने तक रहेगी। आप 10 महीने तक इसका लाभ उठा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे बताया गया है कि गत परीक्षा में न्यूनतम पिछहत्तर प्रतिशत अंक हासिल करने वाले छात्रों को, छात्रों के लिए यह योजना है। यह साफ तौर पर क्लियर सरकार ने कर दिया है। दोस्तों इसके तहत कुल पाँच हज़ार रुपये पाँच हज़ार रुपये छात्रों को मेरिट के आधार पर साल में दस माह तक यानी कि दस महीने तक यह लाभ छात्रों को दिया जाएगा। अब दोस्तों इसके अंतर्गत आपको सात हज़ार रुपये भी दिए जाएंगे, उसके बारे में भी आपको बता देते हैं कि वह किस प्रकार से आपको सात हज़ार रुपये दिए जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि वाउचर उपलब्ध कराए जाएंगे और यहाँ पे बताया गया है संभागीय मुख्यालयों पर आवासीय सुविधा के लिए प्रति छात्र सात हज़ार रुपये प्रति महीना और दोस्तों अन्य यहाँ पे बताया गया है कि जिला स्तर पर दोस्तों अन्य जिला मुख्यालय के लिए पाँच हज़ार रुपये। अगर दोस्तों यहाँ पे आप संभागीय मुख्यालयों के आवास की सुविधा प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको संभागीय मुख्यालय के द्वारा सात हज़ार रुपये दिए जाएंगे प्रति माह के हिसाब से और जिला मुख्यालयों के आधार पर आपको पाँच हज़ार रुपये प्रति महीना के हिसाब से लाभ प्राप्त कराया जाएगा। दोस्तों अब बात आती है कि आपको इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे, वह भी हम आपको यहाँ पे क्लियर कर देते हैं। दोस्तों आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण पत्र, राशन कार्ड, आय प्रमाण पत्र, बैंक खाते का विवरण, मोबाइल नंबर और दोस्तों पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपके पास होने चाहिए, तभी आप इस योजना के अंतर्गत आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि सरकार द्वारा अभी तक इसकी कोई वेबसाइट नहीं बनाई गई है, अभी तक केवल इसकी घोषणा की गई है। जैसे ही इसकी वेबसाइट आती है तो दोस्तों सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से आपको जानकारी दी जाएगी और आप किस प्रकार से उसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। दोस्तों आपकी जानकारी लिए बताना चाहेंगे कि जो हम आपको जानकारी दे रहे हैं यह राजस्थान राज्य की है। अगर आप राजस्थान राज्य से हैं तो आप आसानी से इस योजना के अंतर्गत लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। या फिर दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है तो आपसे निवेदन करते हैं कि वीडियो को अभी लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाला नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर हमें सवाल भी कर सकते हैं, हम आपके सवाल का जवाब जरूर देंगे। दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। घर रहिए, सुरक्षित रहिए।